हम जोड़ने के साधन बना रहे हैं। सोशल मीडिया जुड़ने का, जोड़ने का, लोगों को जानने का, समझने का, पहचानने का बहुत सशक्त माध्यम है, लेकिन फिर भी हम बहुत अकेले हो रहे हैं। बच्चों में डिप्रेशन बढ़ रहा है। Kota Factory से लेकर कई सीरियल्स, कई मूवीज़, कई डॉक्यूमेंट्रीज लगातार सामने आई हैं जो बता रही हैं कि ये ये युवा जनरेशन है, ये बहुत ज़बरदस्त डिप्रेशन के अंदर है, नशे की लत में है। जो आप पढ़ा रहे हैं, जो आप देख रहे हैं, ये बहुत सारी उम्मीदों के साथ ज़रूर आते हैं, लेकिन क्या इनमें वो बाहुबल नहीं है या वो जो मानसिक क्षमता होनी चाहिए वो नहीं आ पा रही है? कहाँ चूक रहे हैं हम, पेरेंटिंग से लेकर एस्पिरेशन तक?
Materialism without spiritualism is orphan. भौतिकवाद अध्यात्म के बिना अनाथ है। जैसे आज के युवा को बढ़िया गाड़ी चाहिए, मर्सिडीज, लेकिन अगर आपका मन खुश नहीं है और आपको मर्सिडीज मिल गई, ये बहुत, बहुत इसी मैं चाहता था आप मुझसे सवाल ये करें, मैं इस युवा को कहना चाहता हूं कि अगर आपका मन और शरीर सशक्त नहीं है तो इस दुनिया में आपको कुछ भी मिल जाए, कुछ भी, आप उसका आनंद नहीं ले पाओगे, क्योंकि आनंद के लिए शक्ति चाहिए। हिजड़ा क्यों गाली मानी जाती है? एक समुदाय है वो, एक क्रोमोसोमल डिसफिशिएंसी है उनके अंदर, उन्हें गाली नहीं देनी चाहिए। लेकिन फिर भी अगर हम किसी को हिजड़ा बोल देते हैं तो वो बुरा मान जाता है कि अरे इन्होंने मुझे हिजड़ा कह दिया। तो भौतिकवाद का भोग सिर्फ आध्यात्मिक व्यक्ति ही कर सकता है, और आज के युवा के जीवन से अध्यात्म पूरी तरह से गायब हो रहा है। वो कहता है ये धर्म, ये पाखंड, ये अविश्वास, ये ध्यान, ये कुछ भी नहीं होता। सेक्स की दवा ले रहा है 20 साल का युवा, मतलब इससे बड़ी दुर्घटना इस ब्रह्मांड में कोई नहीं हो सकती। और बड़े मजेदार बात कि ऐसे हजारों वीडियो अब सोशल मीडिया पे आ रहे हैं जो बता रहे हैं कौन सी दवा 10 घंटे काम करती है, कौन सी दवा 20 घंटे काम करती है। ये सिर्फ मानसिक खोखलेपन का परिणाम है। मतलब अगर 20 साल का युवा 80 साल का अगर आदमी ढूंढ रहा है तो एक बार उस पर दया खाई जा सकती, नाराज नहीं हुआ जा सकता। लेकिन 20 साल का युवा अगर ऐसा कर रहा है तो इन्होंने क्या किया है, इन्होंने भौतिकवाद को तो पकड़ लिया पर ये अध्यात्म को भूल गए, जो इस देश की जान है।
क्या इस डिवाइस के अंदर इजी अवेलेबिलिटी एक कारण है?
हाँ बिल्कुल कारण है, बहुत बड़ा कारण है। अब तो हम कुछ छुपा ही नहीं सकते बच्चों से।
हम्म।
जैसे आज से 40 साल पहले बहुत सारे विषय थे जिन पे जानना बहुत मुश्किल था। काम एक विषय है, सेक्स एक विषय है, उस पर जानना बहुत मुश्किल था। अब हम अपने बच्चों से कुछ छिपा ही नहीं सकते, सब कुछ।
लेकिन आप ये जो बातें करते हैं, कई छात्रों का कहना है, हाल के समय में बहुत सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स को लेकर भी बहुत सारे प्रोटेस्ट हुए, छात्रों का कहना है कि avadh ojha sir क्लास के अंदर ये सब ज्ञान की बातें करते हैं, सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन तो करवाते नहीं, विषय के ऊपर चर्चा होती नहीं है, वो सेक्स पर चर्चा करते हैं, वो जीवन के इस दर्शन के ऊपर चर्चा करते हैं, इसके लिए हम क्या करें, ये तो बातें बहुत जगह सुन लेते हैं।
इतिहास एक ऐसा विषय है, जब मैं रॉबर्ट क्लाइव को पढ़ाऊँगा तो मैं बताऊँगा कि honesty is not the best policy, क्योंकि प्लासी का युद्ध पूरा बेईमानी पर ही जीता गया है। प्लासी के युद्ध में लड़ाई कहाँ हुई? उनतीस लोग मरे थे रॉबर्ट क्लाइव की तरफ से, ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से, और पाँच सौ लोग मरे थे सिराजुद्दौला की तरफ से। मेरा जो विषय है, अगर मैं पबैट पढ़ा रहा होता, ज्योग्राफी पढ़ा रहा होता, इकोनॉमी पढ़ा रहा होता, तो उसमें कहानियाँ होती ही नहीं। इतिहास कहानियों का ही विषय है और जितना ज्यादा कहानियों से उसे जोड़ा जाएगा उतनी ज्यादा समझ व्यक्ति की बढ़ती चली जाएगी। तो जब मैं उन चीजों को जोड़ता हूँ तो ऐसा नहीं कि सारे करते हैं। ये जब किसी व्यक्ति की के ऊपर हमला होता है तो दो तरह का हमला होता है। एक हमला होता है जब आपके क्षेत्र के जो टॉपर हैं, पढ़े लिखे लड़के हैं, आईएएस अधिकारी हैं, अगर वो ऐसा कहें तब तो ये माना जाए कि हाँ भाई ये बात जायज़ है। लेकिन आज के समय में जब हर कोचिंग का अपना एक आईटी सेल है, मतलब आपको भी पता है कि किसी के बारे में कुछ भी ट्विटर पे कहलवाया जा सकता है, ट्रेंड कराया जा सकता है। आज ट्रेंड होना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि बड़ी-बड़ी कंपनियाँ ट्रेंड कराने का ठेका लेती हैं। तो आज के युग में किसी भी व्यक्ति को, लेकिन मैं इसको बहुत पॉजिटिव लेता हूँ। जैसे आपने शुरुआत में वायरल की बात कही, तो मैं कभी-कभी खुद से वायरल होता हूँ, प्लान करके कुछ मुद्दा देता हूँ लोगों को कि भैया बहुत दिन हो गया, बड़ी शांति फैली हुई है यार, हंगामा नहीं हो रहा है,
तो, तो चर्चा की भूख है ना,
भूख नहीं है।
फिर
आप जब जानते हैं कि अब आप लोग, दुनिया कहीं आपको मिस तो नहीं कर रही है, दुनिया आपको मिस ना करे, वो आपको सुनती रहे, जानती रहे, देखती रहे कि हाँ पर्दे पे हैं।
हम्म
जैसे हमारे एक बॉलीवुड के एक्टर हैं बेचारे, मैंने सुना आजकल बड़े अवसाद से गुजर रहे हैं।
हम्म
तो ये अवसाद जो होता है कि भाई आप आज सोशल मीडिया के दौर में कोई अवसाद में हो ही नहीं सकता। कुछ तो बाहर निकालिए, कुछ तो बढ़िया बोलिए, कुछ तो कहिए, कहीं ना कहीं कोई ना कोई आपको रोटेट।
हम्म तो यही तो हो जाए सर, यही तो इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन है जो युवाओं को जो है बेतुकी हरकतें करवाता है, कभी प्लेटफॉर्म के ऊपर, कभी मेट्रो ट्रेन के अंदर, कभी चौराहे के ऊपर। तो यही तो इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन है, यही हम सोशल मीडिया में ढूंढ रहे हैं कि कोई मुझे जानता रहे, चर्चा करता रहे, देखें कितने लाइक्स आए, कितने शेयर्स आए।
देखिए ग्रेटिव, अभी मैंने एक वीडियो देखा, बड़ा प्यारा वीडियो देखा, बहुत प्यारा।
हम्म हम्म
मैं उन लड़कों की तारीफ करना चाहता हूँ, मैं नाम तो नहीं जानता।
हम्म
उन्होंने बड़ा छोटा सा वीडियो बनाया कि हस्बैंड वाइफ लड़ रहे हैं और हस्बैंड जो है वाइफ को धक्का देता है, तो वाइफ जाने लगती है, तो एक लड़का दूर से देखता है तो वो आता है, हस्बैंड का कॉलर पकड़ लेता है, कहता पत्नी को मार रहा हो, शर्म नहीं आती तुमको?
हम्म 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 हम्म
तो लड़की अपनी पत्नी की तरफ देख के कहता भैया ये बहुत कुत्ता रहता है।
हाँ।
और फिर और लेडी पलटती है और आती है, अपने हस्बैंड की तरफ देखती है, फिर उस लड़के की तरफ देखती है और एक चप्पल खींच के उस लड़के को मारती है जिसने उसका कॉलर पकड़ रहा होता है, अपने हस्बैंड को नहीं लड़के को।
हम्म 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 हम्म
कहती लेखपाल है, इज्जत है इनकी। क्या मैसेज दिया उस लड़की ने कि कभी भी मियाँ बीवी के झगड़े में डंडा करने की कोशिश मत करना।
हम्म।
तो मेरा मानना यह है कि अब कितना प्यारा मैसेज है ये, ये जो पिक्चराइजेशन किया गया है, किसी भी चीज को दो तरह से प्रेजेंट किया जा सकता है, एक कॉन्स्टिट्यूशनल, एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल। तो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रेजेंटेशन हमेशा काबिल तारीफ है।
हम्म।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।